Aleister Black, it is a good character in its future.
Ladies and gentlemen.
Well तो hey guys, welcome to the my channel, my name is Pankaj. तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Aleister Black के न्यू कैरेक्टर के बारे में। सो now let's start करते हैं वीडियो को। वेल, तो जैसा कि हम जानते हैं the Aleister Black, well तो जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है डब्ल्यू में The Undertaker के बाद and the Fiend and Demon King के बाद, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर निकल के आया है एनएक्सटी से। वेल, तो आज का जो हमने smackdown में सेगमेंट देखा Aleister Black की तरफ से, वेल फाइनली हमें इतने दिनों के बाद, जो कि 10 महीनों के बाद लगभग, तो हमें Aleister Black देखने को मिले। एंड Aleister Black का जो वो सेगमेंट था ना, I think वो कहीं ना कहीं ऐसा हिंट कर रहा था कि मतलब इसका कहीं ना कोई कोई नाता The Undertaker से हो। वेल, तो जैसा कि मैं तुम लोगों को बता दूं कि Aleister Black ने जो इस सेगमेंट में अपनी स्टोरी सुनाई कि वेल एक बच्चा था जो कि मतलब उसके मतलब बहुत ही खतरनाक खतरनाक चीज़ें उस स्टोरी में सुनाई कि जहाँ पे उनको मतलब टीच करने वाला उस बच्चे को कोई भूत था The Undertaker जैसा। तो वेल मतलब The Undertaker का नाम मेंशन नहीं किया, बट जो कैरेक्टर सामने दिखाई दे रहा था, मैं जो कि कैरेक्टर दिखाई दे रहा था चित्र के रूप में, वो ऐसा The Undertaker जैसा ही दिखाई दे रहा था। बट तो उससे मेंशन हो रहा है कि मतलब मे बी वो The Undertaker के कैरेक्टर के टाइप का हो सकता है। तो वेल वैसी कुछ हमें थिंग देखने को मिल सकते हैं यहाँ पे, जैसा कि The Undertaker के टाइप में कैरेक्टर कोई हमें देखने को मिले Aleister Black का, and maybe Aleister Black हो सकते हैं कि न्यू जनरेशन के अंडरटेकर बन सकते हैं। Well I think I hope मैं ऐसा कह रहा हूँ। वेल मुझे नहीं लग रहा कि परफेक्टली बन पाएंगे, क्योंकि The Undertaker The Undertaker है एंड उनके जैसा बनना तो बहुत ही ज़्यादा मतलब मुश्किल है और नामुमकिन है। बट मे बी यहाँ पे ऐसा कुछ होगा कि मतलब कैरेक्टर जो हो लगभग मतलब लगभग उनके जैसा बनाया जाए कोई ऐसा कैरेक्टर जो कि मे बी वो Aleister Black हो सकते हैं। एंड कुछ लोगों का कहना है कि The Undertaker के मतलब The Undertaker मतलब न्यू अंडरटेकर हमें देखने को मिलेंगे तो वो Aleister Black ही हो सकते हैं, जो कि न्यू अंडरटेकर के जैसे कैरेक्टर को निभा सकते हैं। सो मे बी ये भूतिया टाइप का ही कैरेक्टर है, जैसा कि हम लोगों ने देखा सेगमेंट में। एंड सेगमेंट के दौरान भी पता चल रहा था कि ये कितना कैरेक्टर हो सकता है खतरनाक। तो यहाँ पे हमें ये सुपरस्टार जो कि Aleister Black है, ये एक हील के रूप में देखने को मिलने वाले हैं। एंड I am sure मतलब I am damn sure कि अगर वो हमें देखने को मिल रहे हैं अगर किसी मैच में, अगर किसी राइवलरी में जब उतरते हुए दिखाई देंगे, तो वहाँ पे मतलब जो Aleister Black का कैरेक्टर है तो वहाँ पे ऑडियंस को सबसे ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तब तक जब तक प्रोमो चल रहा है तब तक वो तो उतना कुछ मतलब खास नहीं लगेगा। एंड मे बी यहाँ पे अब जब Aleister Black का प्रोमो हमें दिखाई दे गया है एंड उनका सेगमेंट हमें दिखाई दे रहा है, तो वेल अब होप लगता है कि मतलब ऐसा कोई हमें कैरेक्टर देखने को मिलेगा दी Aleister Black की तरफ से, जो कि मे बी बहुत ही डेंजरस एंड बहुत ही खतरनाक हो एंड मे बी बहुत ही स्कैरी भी हो। तो वेल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड इनके लिए फ्यूचर ड्रीम मैचेस तो बहुत सारे बने ही हुए हैं, the Aleister Black versus the Fiend and इनके बाद तो Aleister Black versus Demon King, मतलब ऐसे ऐसे कैरेक्टर्स पड़े हुए डब्ल्यू में। वेल उनको भी डोमिनेट करना जो कि बहुत ही बड़ा मुश्किल काम होगा जो कि Aleister Black के लिए। तो देखना है वो Aleister Black अपने काम पे मतलब निभा पाते कि नहीं भी निभा पाते इस चीज़ को।
तो वेल देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा एंड I think ये कैरेक्टर बहुत ही बेस्ट हो सकता है अगर Aleister Black की तरफ से हमें बहुत ही अच्छा खासा मेहनत देखने को मिले एंड डब्ल्यू के क्रिएटिव टीम की तरफ से भी हमें बहुत ही अच्छा खासा मेहनत देखने को मिले तो ये कैरेक्टर बहुत ही बेस्ट हो सकता है, नहीं तो वो भी ट्रैश बन सकता है। सो, आपका क्या थिंकिंग है इस कैरेक्टर के ऊपर, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक डिसलाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी करना है कर सकते हो। एंड सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।
Of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.